नमस्कार दोस्तों दोस्तों realme अपना 9 सीरीज इंडिया में लॉन्च करने वाला है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इसी पर हम बात करेंगे और जानेंगे विशेषकर कि ये फ़ोन 4G होगा या फिर 5G होगा। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिए, तभी आपको समझ में आने वाला है। चलिए वीडियो को शेयर करता हूँ। दोस्तों realme अपना 9 सीरीज़ का स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च करने वाला है और ये जो लॉन्च है वो जनवरी के मंथ में ही करने वाला है। तो ये फ़ोन 4G होगा या फिर 5G होगा, इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा। देखिए दोस्तों इंडिया में अभी तक 5G देखने को नहीं मिला है और 2022 में भी देखने को नहीं मिलेगा, मतलब अभी भी काफ़ी अच्छा टाइम लगने वाला है 5G के लिए। तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर जो Realme 9 series है इसके अंतर्गत आपको जो है बहुत सारा फ़ोन देखने को मिलेगा। जैसे कि अगर हम बात करें तो Realme 9i हो गया या फिर Realme 9 हो गया या फिर Realme 9 Pro या फिर प्लस, ये चार फ़ोन देखने को मिलेगा और चारों फ़ोन काफ़ी इंप्रेसिव लेवल का होने वाले हैं। अगर हम प्रीवियस की बात करें तो Realme 8 सीरीज़ आया था तो उसमें भी आपको 4G brand ही देखने को मिला था और कुछ ऐसे ब्रांड थे जो काफ़ी स्पेशल तरीके से 5G भी था। लेकिन Realme 8 सीरीज़ में आपको जो है स्पेसिफिकेशन एकदम धांसू लेवल का देखने को मिलता था। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी देखने को मिलेगा Realme 9 सीरीज़ के साथ। जैसा कि मैंने बताया कि 5G अभी भी नहीं आने वाला है, इवन 2022 में भी नहीं आने वाला है, तो अभी काफ़ी अच्छा टाइम लगने वाला है। तो ऐसे कंडीशन में 5G phone लाना उतना बेटर नहीं हो जाता है। हालांकि बहुत सारे कंपनी है जो 5G phone ला रहे हैं तो वो यूज पर्पस के लिए नहीं ला रहे हैं, वो सिर्फ इसीलिए ला रहे हैं ताकि आपको लेटेस्ट प्रोसेसर प्रोवाइड कराया जा सके। तो ऐसे में जो भी नया प्रोसेसर लॉन्च होता है वो सारे 5G हैं, तो ऐसे कंडीशन में फ़ोन जो आता है वो 5G करके आता है। तो यहाँ पर जो realme का 9 सीरीज आने वाला है उसके अंतर्गत कुछ फ़ोन होंगे जो 5G होंगे और बाकी फ़ोन 4G ही होने वाले हैं। तो जो 4G होगा वह कुछ इस प्रकार से होने वाला है कि Realme 9 या फिर 9 Pro या फिर प्लस, ये तीनों फ़ोन 4G होने वाले हैं और कुछ एक फ़ोन होंगे जो 5G करके आने वाला है। तो यहाँ पर कंफर्म न्यूज़ ये निकल के आ चुका है कि Realme 9 Series 4G ही होने वाला है, लेकिन स्पेसिफिकेशन एकदम धांसू टाइप का देखने को मिलेगा। वैसे ये फ़ोन जनवरी के मंथ में लॉन्च होने वाला है, चारों फ़ोन एक साथ लॉन्च नहीं होगा, धीरे धीरे लॉन्च होगा, लेकिन सभी फ़ोन 4G ही है। स्पेसिफिकेशन काफ़ी धांसू लेवल का दिया जाएगा। ऐसा मैं इसलिए बता रहा हूँ because processor तो काफ़ी पुराना होगा, लेकिन अदर स्पेसिफिकेशन जैसे कि डिस्प्ले वह एमोलेड होगा, रिफ्रेश रेट काफ़ी अच्छे लेवल का होगा, प्राइसिंग काफ़ी कम होगा और कैमरा सेटअप काफ़ी बेटर होने वाला है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक रियल स्मार्टफोन जिसमें आपको हर एक चीज़ काफ़ी अच्छे लेवल का होगा, प्राइसिंग भी काफ़ी कम होगा, बस 5G नहीं होगा। और 5G पर उतना फोकस नहीं करना चाहिए because अभी भी 5G आने में काफ़ी टाइम लगने वाला है। तो ऐसे कंडीशन में आप जो है 4G के साथ ही काम चलाएं, क्योंकि वर्तमान समय में जो भी 5G phone आ रहे हैं उसमें आप आगे 5G SIM का उपयोग कर पाओगे या फिर नहीं कर पाओगे इसका कोई भी गारंटी नहीं होता है, because 5G जब भी आएगा वह मल्टीपल 5G band पे ही वर्क करने वाला है। तो इसलिए ऐसे कंडीशन में या फिर अभी जो फोन लॉन्च हो रहा है 5G कह के, उसमें आपको काफ़ी कम 5G band देखने को मिलता है, इसलिए ऐसे फोन में आपको जो है 5G का कैपेबिलिटी नहीं देखने को मिलेगा। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए realme अपना 9 सीरीज 4G कह के ही लाने वाला है और 4G specification ही देखने को मिलेगा, लेकिन बाकी जो चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छे लेवल का देखने को मिल सकता है। जैसे कि डिस्प्ले काफ़ी अच्छे क्वालिटी होगा, प्लस में कैमरा सेटअप में आपको जो है 108 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। हो सकता है आपको 120 वाट का आपको चार्जर प्रोवाइड कराया जाए, प्लस में 60 वाट का जो चार्जर है वो आपको Realme 9 तक में देखने को मिल सकता है। मतलब जो स्पेसिफिकेशन में इंप्लीमेंटेशन है वो हर एक फ़ोन के अंतर्गत देखने को मिलेगा, लेकिन सारे फ़ोन 4G ही होने वाले हैं। जैसे कि अगर हम बात करें तो पोको X3 Pro है तो उसमें आपको देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन का 860 और बाकी स्पेसिफिकेशन काफ़ी नॉर्मल है। तो उसी तरीके से होने वाला है Realme 9 Series कि हो सकता है आपको इसमें कि स्नैपड्रैगन का 855 या फिर 855 प्लस या फिर स्नैपड्रैगन का 860 ये सब प्रोसेसर का यूज़ किया जाए और फ़ोन में हर एक स्पेसिफिकेशन पर काफ़ी अच्छे तरीके से ध्यान दिया जाए और फ़ोन सारा 4G ही हो, काफ़ी कम प्राइसिंग के साथ लाया जाए। तो यही सब होने वाला है Realme 9 Series के अंतर्गत लॉन्च होने वाले फ़ोन के साथ। वैसे ये सारा फ़ोन लॉन्च होने वाला है जनवरी के मंथ में, लेकिन सबसे पहले लॉन्च होगा Realme 9i, जिसके बारे में मैंने आपको कल बताया था। तो बस आज के इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन देने वाला था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हो। धन्यवाद।